नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी लाजवाब कहेंगे शानदार हथेली मेरे सामने आई हुई है। रियल हथेली है, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली है। कुछ अलग प्रकार की रेखाएं जो बहुत कम गिने चुने लोगों की हथेलियों में ऐसी रेखाएं होती होती हैं, लेकिन बहुत कम लोगों की हथेली में ये रेखाएं होती हैं और अपना वास्तविक रूप में जबरदस्त फलादेश देती हैं। उनको देखेंगे। सबसे पहले आपका केतु देख लेते हैं, आपके इष्ट को देख लेते हैं और फिर आपके सवालों को ले लेते हैं और पूरा विश्लेषण यहाँ पे करते हैं। देखिएगा, ये कंकण की रेखाएं कहलाती हैं और इनका हमारे जीवन में बड़ा महत्व होता है। यहाँ पे देखेंगे तो ये आपकी पहली रेखा है, साफ सुथरी है, बड़ी सुंदर है और इसको स्वास्थ्य की रेखा कहते हैं, आरोग्य की रेखा कहते हैं और तंदुरुस्ती की रेखा कहते हैं। ठीक है ना। तो इसका मतलब है जीवन में दिनचर्या को अगर आप ठीक रखें, अपने रूटीन को शानदार रखें, तो चाहे आपका स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो, चाहे तंदुरुस्ती का मामला हो, आप बड़े लकी रहने वाले हैं, कोई चिंता की बात नहीं दिखाई दे रही है। दूसरा, आपकी हथेली में ये रेखा, ये है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा, और जो चंद्रमा से निकल करके गुरु की तरफ देख रही है, शानदार रेखा, ये इस रेखा से संबंध रखती है और दोनों रेखाएं उत्तम स्थिति की है, उच्च कोटि की रेखा है, बड़ी अच्छी श्रेणी की। ये रेखा जब चंद्रमा से निकलती है, ध्यान दीजिएगा, और बृहस्पति पे पहुंचती है, तो प्रारंभिक दौर में थोड़ा संघर्ष ये जरूर देती है, लेकिन उसी संघर्ष के बलबूते व्यक्ति हर सुख को पाता है, हर सुख और ऐश्वर्य का अपने जीवन काल में भोग करता ही करता है। ये लकीरें ऐसे लोगों को निश्चित रूप से प्रतिष्ठा और बहुत बड़ा दौलतमंद इंसान बनाती है। ऐसे लोग बहुत फेम पाते हैं और जबरदस्त दौलत हासिल करते हैं। ठीक है ना, ये रेखा इस चीज को बताती है। तो आपको अगर हम बता दें, तीसरी चीज इस रेखा की खासियत है, अपने जन्म स्थान से दूर ऐसा व्यक्ति बहुत बड़ी तरक्की करता है। जन्म स्थान में रहकर ये व्यक्ति कभी तरक्की नहीं कर पाता है उस रूप का। और खासकर जीवन रेखा में इस प्रकार से डबल दो मुखी हो, निश्चित ऐसा व्यक्ति या तो विदेश में या या तो किसी दूसरे शहर में जन्म स्थान से दूर अपना घर बनाता है, अपना मकान बनाता है, अपने जो है ज़मीनें खरीदता है, अपना व्यवसाय स्थापित करता है, अपना वर्चस्व को बनाता है। लेकिन एक कसक रह जाती है। कसक क्या रहती है? चाहकर भी अपने जन्म स्थान में वो परमानेंट रूप से नहीं रह पाता है। बहुत बड़ी तरक्की हासिल होती है लेकिन जन्म स्थान में नहीं रह पाता है। ये इसकी खासियत है। ठीक, अब इसका मतलब है संपत्ति के मामले में आप बहुत भाग्यशाली हैं और आगे चलकर धन के मामले में भी बहुत शानदार स्थितियाँ आने वाली है, ये स्पष्ट कह रही है। अब तीसरी रेखा है, ये अभी उभर रही है, उदयमान स्थिति में है, मानी अभी इसका फल नहीं मिलने वाला। इसका फल देखिएगा, उदयमान स्थितियों का दो चीजें होती हैं, या तो सात वर्ष के बाद इसका जबरदस्त फल मिलता है या नौ वर्ष के बाद इसका फल मिलता है। ये एक्यूरेट है, यही हस्तरेखा में लिखा हुआ है और यही देखने को भी मिलता है। अब ये यहाँ पे स्पष्ट अगर हम देखें, इसका जो प्रभाव शानदार रूप में मिलेगा, ये शुक्र के हिसाब से चलेगी। शुक्र मतलब चमक, चकाचौंध, ग्लैमर, शुक्र स्त्री कारक ग्रह है, तो भोग भी देता है ये, ठीक है ना। तो ये क्या बता रहा है कि ठीक 56 ईयर के बाद से ये जबरदस्त रूप में आपके जीवन में शानदार स्थितियाँ पैदा करेगी। मानी कहीं ना कहीं आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने वैभव संपदा, अपने ऐश्वर्य भोगने का जो सुख है वो चरम पर, मानी पीक अवस्था में आ जाएगा। इसका लाभ आप जबरदस्त कमाएँगे, लाभ जबरदस्त होगा। ठीक, अब आपकी हथेली में ये केतु का ग्रह भी है। केतु का मतलब आपका प्रारब्ध, आपका पूर्व जन्म के किए हुए कार्य जो आपके इस जन्म में उदय होते हैं। ये कलेक्टिव कर्माज को दिखाता है। मोक्ष का कारक भी केतु है। केतु ज्योतिष में बहुत मायने रखता है, विशेषकर हस्तरेखा में, क्योंकि ये समुद्र विज्ञान है। हमारी जो है ऋषियों ने ये बड़े जो है रिसर्च करके लिखा हुआ है और ये एक्यूरेट आपके जीवन में फल देता है। अब यहाँ पे देखो केतु आपका शानदार स्थिति में है। एक गुण आपके अंदर हमेशा बना रहेगा, क्या? एनालिसिस का, रिसर्च का, खोजकर्ता का गुण।
और आपकी कल्पना की ताकत भी बहुत अच्छी रहेगी। गंभीर, दयालु और धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व हमेशा बना रहेगा, क्योंकि आपका केतु और आपका बृहस्पति शानदार है। ठीक, अब केतु क्या बता रहा है? तीन लकीरें हैं। इसका मतलब है पूर्व जन्म में आपने निश्चित ही बहुत पुण्य और बहुत उच्च कर्म किए हैं। इसका मतलब आपका जो पूर्व जन्म था वो भी मनुष्य योनि में था और इतने उच्च और पुण्य कर्म किए हैं कि आपको चौरासी लाख योनों में भटकना नहीं पड़ा है। आप उस पुण्य और उच्च कर्म की वजह से पुनः मनुष्य योनि में प्राप्त हो गई है, आपको मनुष्य योनि प्राप्त हो गई है। अब ये ये भी बता रहा है आप पुरुष ही थे, लिंग भी नहीं बदला है और पुरुष ही पैदा हुए, प्रकृति के रूप में नहीं आए हैं। ठीक, और जिस पीढ़ी में, जिस वंश में आप आए हैं उसी वंश के पूर्वज थे, वंश भी नहीं बदला है। और सात पीढ़ियों से पहले आपने जन्म ले लिया है, जिससे आपका जो डीएनए है उसमें भी कोई फर्क नहीं पड़ा है। आपका डीएनए भी इसी वंश के अनुसार है और इसी वंश के अनुसार चल रहा है। और उस पुण्य और अच्छे कर्मों की, श्रेष्ठ कर्मों की वजह से आपको अच्छी विद्या, मानी चाहे कोई क्षेत्र हो स्पेशल, चाहे कुछ और हो, आपको अच्छी नॉलेज की प्राप्ति हुई है। और जीवन में इन्हीं की वजह से केतु और बृहस्पति शानदार हैं दोनों। एक धर्म से शुरू हो रहा है और धर्म से क्या चीज शुरू होती है? चार पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम और अंत में ये मोक्ष। तो धर्म पहला, तो इससे शुरू हो रहा है, अंत में मोक्ष की प्राप्ति यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो इसका मतलब क्या है कि अच्छा धन भी आपको प्राप्त होगा अच्छे नॉलेज के साथ, और ऐसे कर्म करेंगे कि अंत में एक श्रेष्ठ पुरुष की तरह मुक्ति की प्राप्ति होगी। मृत्यु भी बहुत अच्छी है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बुरा मानने वाली बात नहीं है, जो आदमी संसार में आता है वो जाता भी है, लेकिन अंत भला हो तो सब भला होता है। और उसमें भी धन दौलत ये इसी चीज के लिए है, यहीं के लिए। अंत में आप क्या ले जाते हैं अपने साथ? अपने श्रेष्ठ कर्मों को ले जाते हैं, अपनी साधनाओं को ले जाते हैं, अपनी यश और कीर्ति को साथ में लेके जाते हैं, बाकी सब यहीं छोड़ती है, ठीक है ना। तो ये कर्म भी आपको मोक्ष और मुक्ति की प्राप्ति करवाएंगे। आपका केतु शानदार, उसके साथ बृहस्पति शानदार। अब एक चीज देखूंगा मैं आपका इष्ट और एक बहुत बिरले हाथों में जो लकीर पाई जाती है वो स्पष्ट दिखाऊंगा। गिने चुने हथेलियों में आप उंगलियों में गिन सकते हैं, ऐसे लोगों के हाथों में ऐसी रेखा होती है, उसको दिखाऊंगा। पहले इष्ट को चलते हैं कि आपका इष्ट कौन है हथेली के अनुसार। और हर व्यक्ति को अपने इष्ट को जानना चाहिए और अपने इष्ट को अपने जीवन काल में मजबूत अवस्था में रखना चाहिए। और अगर आपका इष्ट मजबूत है, चाहे आपके मारक राहु का प्रभाव है, केतु का प्रभाव है, दुष्ट ग्रहों का प्रभाव है, किसी ने कराया कराया है, किसी ने आपको कहीं ना कहीं जो है तंत्र क्रियाएं कर रही है, वो चीज कोई भी मायने नहीं रख सकती है। आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता है। कोई भी चीज, चाहे कितना भी दुष्ट ग्रह हो, चाहे राहु हो, केतु हो, चाहे आपके जीवन में जो है किसी ने बड़ी तंत्र क्रियाएं करी हो, भूत हो, प्रेत हो, पिशाच हो, कुछ नहीं कर सकता है। न कोई खिला सकता है, न उन चीज़ों को आप पे प्रभाव डाल सकता है। आपका इष्ट मजबूत होना चाहिए और इष्ट वो मजबूत होना चाहिए जो आपके पंच तत्वों और आपके अष्ट चक्रों के अनुसार इष्ट हो आपका। और वो केवल आपकी हथेली बताती है कि कौन आपके इष्ट हैं। अब उसी पे हम चलते हैं, देखिएगा ध्यान से। यहाँ पे देखेंगे ये आपकी हृदय रेखा है, ठीक, ये आपके मस्तिष्क की रेखा है, ठीक है, ये आपकी जीवन की रेखा है और ये आपकी इस प्रकार से जाती हुई करियर और धन की रेखा। स्पष्ट है एम के आकार, अंग्रेजी का अक्षर। इसका मतलब है कि आपके जो पंच तत्व हैं, पंचभूत जिन्हें हम कहते हैं, फाइव एलिमेंट, जिनसे आपका शरीर बना हुआ है, ठीक है ना, जो आपके शरीर के अष्ट चक्रों में से सात मेजर चक्र हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, जो आपके नौ द्वार हैं उसमें भी विशेष ब्रह्मरंध्र, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। जो आपके पंचकोश हैं, अन्न कोश से जो चीजें शुरू होके अंत में पांच कोशों में विभक्त है, पंचकोश हैं, उनके अनुसार देखा जाए तो आपके जो आराध्य देव हैं वो देवों के भी देव महादेव हैं, भगवान शंकर। और आपकी जो अधिष्ठात्री देवी है वो माँ पार्वती है। अब आपके लिए एक चीज मैं कह रहा हूं, केवल वीडियो में ही कह रहा हूं, औरों को नहीं कहता हूं। अगर आप अपने इष्ट के प्रति समर्पण रहे, अपनी आराध्य देवी के प्रति समर्पण रहे, तो आपको जीवन में निश्चित ही दिव्यता और भव्यता की प्राप्ति होगी ही होगी, गारंटेड आपकी हथेली कह रही है। जो ऐश्वर्य आप पाना चाहते हैं वो ऐश्वर्य आपको मिलेगा ही मिलेगा, और वो आपके इष्ट, आपके पंच तत्व आपको देंगे, आपके अष्ट चक्र आपको देंगे।
आपके पंचकोश आपको देंगे, आपके नौ द्वार एक्टिव रहेंगे आपको देंगे। ये आपके अंदर सब कुछ है। देहो देवालयो प्रोक्तो, ये शरीर ही, ये देह ही देवालय है। आपको बाहर जाने की जरूरत नहीं होती है। अगर आपने अपने आप को समझ लिया, उसकी गहराइयों को समझ लिया, तो कहीं इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। लेकिन अपनी हथेली को आप लोग बड़ी गौर से देखिएगा, उसको पढ़ने की कोशिश करिएगा, आप रिसर्च करने की कोशिश करिएगा। हर व्यक्ति को एस्ट्रोलॉजी जानना बहुत जरूरी होता है अगर आप शानदार जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, ऐश्वर्य वाला जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, प्रसिद्धि और फेम वाला जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं ज्ञान रखिएगा। और मैं GO vlogs में जब भी रियल हथेलियों का विश्लेषण करता हूँ, बड़ी डिटेल में समझाने की कोशिश करता हूँ और ऐसा समझाने की कोशिश करता हूँ कि जो व्यक्ति हथेली देखना भी नहीं जानता हो, वो व्यक्ति भी कहीं ना कहीं अपने हाथों को देख के आने वाले समय के बारे में थोड़ा गेस कर सके, उसकी अनुभूति प्राप्त कर सके और उस मार्ग पे चल सके। ऐसी स्थितियों को मैं इस प्रकार से समझाता हूँ। अब यहाँ पे देखिएगा, कुछ नहीं भी करेंगे ना आप, खाली समय में या काम करते करते मन ही मन पंचाक्षरी का मंत्र करेंगे ना, ओम नमः शिवाय, बस ये मन ही मन करते जाएंगे ना, वो सबसे बड़ी भक्ति आपकी होगी। आपको कुछ ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। ये आपकी हथेली स्पष्ट तरीके से बता रही है। अब चलता हूं मैं दो बहुत शानदार रेखाओं पे और धन के चिन्हों पे। पहले एक रेखा को देखते हैं, फिर आपके सवाल लेते हैं, फिर अन्य चीजों पे चलते हैं। एक रेखा इसलिए कह रहा हूं कि ये रेखा बहुत कम हथेलियों में मिलती है। ऐसी रेखा होती है लेकिन अलग रूप में होती है। ये आप देखेंगे आपकी ये जीवन की रेखा है, ठीक। इस जीवन की रेखा से सीधा निकल रही है सूर्य की रेखा। अभी अच्छी प्रबल नहीं हुई लेकिन स्पष्ट आ रही है, यहीं से है, जीवन की रेखा से, ठीक है ना। ये रेखा बहुत श्रेष्ठ होती है, कम हाथों में देखने को मिलती है, गिने चुने हाथों में, उंगलियों में गिन सकते हैं, लेकिन व्यक्ति की हथेली में है, आप देख रहे हैं, अत्यंत श्रेष्ठ। शुरुआती दौर में ये थोड़ा सा संघर्ष करवाती है और वही संघर्ष व्यक्ति को पूज्य बनाता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में इस रेखा का जैसे ही प्रभाव जीवन में पड़ने बैठ जाए, और पड़ने वाला है बहुत जल्दी, ठीक है ना, व्यक्ति जबरदस्त बुलंदी को छूता है, जबरदस्त बुलंदी को। यानी ऐसी स्थिति आपकी आने वाली है कि एकाएक समाज आपको जानने बैठ जाएगा।
और उसके साथ साथ अगर गुरु इस प्रकार से बलवत हो तो जबरदस्त कहना कि क्या आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं कि बुलंदियां कहाँ तक प्राप्त होगी, जबरदस्त रूप में होगी, ये स्पष्ट बताता है। ठीक, अब यहाँ पे देखेंगे ये मस्तिष्क रेखा है, ये करियर और धन की रेखा है, और यहाँ पे एक त्रिभुज बन रहा है, देखना देखेंगे। लेकिन छप्पन वर्ष के पहले थोड़ा संदेह है कि ये थोड़ा उस प्रकार का फल देगा, लेकिन छप्पन के बाद देखिएगा ये कैसा दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है, अभी कंफर्म नहीं बता रहा है, ठीक है ना। तो आप रिस्क ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। चीज़ों का एनालिसिस करके ले, यहाँ पे एक्यूरेट नहीं बता रहा है इसलिए मैं इसमें माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मिलेगा इसका फल ये हंड्रेड परसेंट है। क्या बता रहा है ये देखिएगा, ये राहु के प्रभाव को दिखाता है कि राहु का जबरदस्त बहुत ऊंचा प्रभाव, अच्छा प्रभाव, पॉजिटिव प्रभाव व्यक्ति के जीवन में रहेगा। बहुत कम हाथों में इस प्रकार की स्थिति आती है। ये जीवन में अचानक करोड़ों अरबों में धन दिलाता है, अचानक ही पता ही नहीं चलता यार, एकाएक हो जाता है। शेयर है, सट्टा है, लॉटरी है, इससे अचानक बहुत बड़ा धन दिलाता है। अब ये कब दिलाएगा ये स्पष्ट नहीं कर रहा है अभी। आगे अगर स्थितियां आएंगी, अगर हाथ आया मेरे पास तो जरूर बताऊंगा। अब दूसरी चीज देखिएगा यहाँ पे, ये बहुत बिरले हाथों में पाया जाता है। यहाँ से देख रहे हैं आप, ये रेखा जा रही है और यहाँ पे इन दोनों के बीच में देखिएगा तो चतुष्कोण बन रहा है। अब ये चतुष्कोण देखो, चंद्रमा का सीधा प्रभाव। चंद्रमा आपकी यात्रा को बताता है, आपका मन का कारक है, आपकी धर्म को दिखाता है, ठीक है ना। अब ये क्या करता है, ये कल्पना शक्ति को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति दयालु होते हैं, बहुत अच्छे जो है इंसान होते हैं, करुणा की भावना होती है, ठीक है ना, गंभीर होते हैं और ऐसी क्वालिटी ऐसे लोगों के अंदर रहती है कि किसी भी परिस्थिति में धैर्य नहीं खोते हैं। और ऐसे लोगों को विदेशों से भी अच्छा खासा लाभ अपने जीवन काल में मिलता है, ये इस चीज़ को दिखाता है। अब ये बुध रेखा भी है। बुध रेखा का मतलब क्या है? आयु व्यक्ति की बहुत लंबी होती है, ये आयु को बढ़ाती है। जीवन में निश्चित ही व्यक्ति जो सोचता है अगर भरपूर अपना हंड्रेड परसेंट दे दे तो सफलता मिलनी ही मिलनी है, ये इसको दिखाता है। और व्यक्ति बिजनेस करे बिजनेस में बड़ी तरक्की दिखाता है ये। आप अगर अभी कोई ऐसा कार्य कर रहे हैं जिसमें आपको लगता है कि ठीक चल रहा है तो बिजनेस अभी मत कीजिएगा, ठीक है ना। बिजनेस का जो शानदार समय आ रहा है, इस रेखा और इस रेखा जब आपकी स्पष्ट दिखने बैठ जाए, कभी भी हो, कोई भी समय हो वो, चाहे ढाई वर्ष हो चाहे तीन वर्ष हो, छप्पनवें वर्ष के बाद तो है ही है, उससे पहले अगर स्थिति बनती है तो शुरू कीजिएगा, लेकिन साझेदारी में काम मत कीजिएगा। पार्टनरशिप आपके हाथ में नहीं है, बहुत पछताओगे, सब कुछ धरा का धरा रह जाएगा, कुछ नहीं कर पाओगे, तो पार्टनरशिप मत करिएगा। और तीन चीज़ों से बचिएगा, जल्दबाजी में बड़ा डिसीजन मत लीजिएगा, नुकसान होगा, और उतावलापन मत दिखाइएगा, बड़ा नुकसान होगा, और भावनाओं के वशीभूत होकर बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, बदनाम होंगे, ठीक है ना। ये चीज़ें दिखाई दे रही है, लेकिन ये बोलने के ढंग के कारण भी धन कमाएंगे, तरक्की बहुत बड़ी मिलेगी व्यवसाय में, और कहीं ना कहीं चीज़ें बेहतर होंगी। लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखिएगा, ये कहीं ना कहीं पेट के रोग हल्के रूप में दे सकती है, ऐसी स्थितियां ये प्राप्त करवाएगी, ठीक। अब यहाँ पे अगर तीन चीज़ों से नहीं बचे तो ये चीज़ आपको बहुत बड़ा नुकसान करेगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे देखेंगे, ये धन का एक अलग प्रकार का निशान है, दुर्लभ निशान होता है ये धन का। ऐसे लोगों के जीवन में ऐसा धन आता है कि वो कोई भी काम करना चाहे उसको बहुत ज़्यादा नहीं सोचना पड़ता है और धन के मामले में बहुत ज़्यादा संघर्षों का सामना नहीं करना पड़ता है। हमेशा ऐसे लोगों के पास धन की स्थिति बहुत शानदार रहती है, अच्छी रहती है। ऐसा लगता है कि भगवान की बहुत बड़ी कृपा इनके ऊपर है, ठीक। और उसके साथ ये रेखा रही तो कहना ही क्या, ये व्यक्ति को भाग्यशाली बनाता है। ऐसी स्थितियां जन्म देता है कि व्यक्ति का कोई काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं हो जाएंगी, व्यक्ति का काम चल जाएगा, ऐसी स्थितियों को ये देता है। लेकिन इस ये कमी भी हल्की छोड़ता है। कभी-कभी परिस्थितियां ऐसी बनाता है कि संतान को लेके व्यक्ति के जीवन में चिंताएं उभरती हैं, चाहे वजह कोई भी हो। तो इसको थोड़ा सा जो है ध्यान रख के चलना होगा। अब आपका सवाल ले लेता हूं, ठीक है ना। धन कितना होगा, करोड़पति बनूंगा, कब तक, किस उम्र तक सब सुख सुविधाओं को पाऊंगा। धन कितना होगा, धन और करियर की रेखा स्पष्ट कहती है कि जीवन में आपको प्रतिष्ठा और दौलत जबरदस्त मिलेगी। और ये कहता है कि जीवन काल के 57 ईयर से आप अपनी पीक अवस्था में आ जाएंगे और सारी सुख सुविधा लगभग प्राप्त करने की स्थिति में आ रहे हैं। ठीक है ना, ये उम्र आपकी स्पष्ट स्थिति को दिखाता है। ये यहाँ पे जो है ये दुर्लभ है, धन के मामले में कोई संघर्ष नहीं रहेगा, इस चीज़ को बताता है। ये यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये धीरे धीरे त्रिकोण बन रहा है। ऐसा व्यक्ति करोड़पतियों की सूची में अपना स्थान बनाता है और बड़ी प्रसिद्धि कमाता है, बड़ा धन कमाता है, तो कहीं ना कहीं जो है करोड़पति बनने की संभावना है। लेकिन अभी ये पूरा नहीं हुआ, ये 57 ईयर में अपना प्रभाव देगा, तो निश्चित तौर पे करोड़पति बनेंगे, इसमें कोई शंका नहीं दिखाई दे रही है। दूसरा सवाल आप लिखता है कि कुल मिला के मुझे बहुत कमाना है, क्या मैं उस ऊंचाई तक पहुंच पाऊंगा? हंड्रेड परसेंट पहुंच पाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि आपकी हथेली में सभी चीज़ें मौजूद हैं। क्या मेरी लॉटरी लगेगी मिलियंस डॉलर की? देखिएगा, लॉटरी तो आपकी लगेगी, पर ये नहीं कह सकता हूं कि किस उम्र तक लगेगी, ठीक है ना। शेयर में या सट्टा में या लॉटरी में यहाँ पे अचानक धन की प्राप्ति वास्तव में दिखाई दे रही है। बिजनेस क्या करना चाहिए और क्या बिजनेस में सफल रहूँगा, कितनी सफलता मिलेगी? अभी कोशिश करें कि बिजनेस बड़ा सोच समझ कर करें, पार्टनरशिप में बिजनेस ना करें, इस बात का जरा ध्यान रखिएगा। अब जहाँ तक बिजनेस की बात है, आपके दो ग्रह बहुत मजबूत हैं इसके लिए। एक तो शुक्र, चीज़ों का एनालिसिस करें और जो रेडीमेड कपड़ों का व्यापार है, लग्जरी आइटम का व्यापार है, ब्यूटी इंडस्ट्री का काम है, अगर वो करते हैं तो शुक्र आपका बहुत मजबूत है, आपको बड़ा सफलता मिलेगी। दूसरा, आपका चंद्रमा बहुत अच्छा है, फास्ट फूड का व्यापार, होटल है, इन चीज़ों का जो है फास्ट फूड का व्यापार, एक्सपोर्ट इंपोर्ट आपके लिए बहुत शानदार रहेगा। अब इसके अलावा आपके मन में कुछ और है तो वो लिखिएगा, मैं हाथ देख के वो सुझाव दे दूंगा आपको, ठीक है ना। सफलता ज़बरदस्त है, चिंता की ज़रूरत नहीं है। बिजनेस पार्टनर होना चाहिए या अकेला करना चाहिए? नहीं, साझेदारी में नहीं, पार्टनर में नहीं। शादी कैसी चलेगी, संतान कितनी होगी? देखिएगा, शादी कैसी चलेगी ये तो बता दूंगा, लेकिन संतान कितनी होगी ये नहीं बता पाऊंगा। आधुनिक विज्ञान बहुत प्रगति पे है।
अगर आपकी हथेली में ग्यारह बच्चों का योग भी है और कोशिश करें हो भी जाएँगे तो भी आप ग्यारह बच्चों नहीं होने देंगे। ये आधुनिक विज्ञान है। आप अपने मन चाहे बच्चे होने देंगे। और इसमें ज्योतिषी ने बोल दिया, कल आप ये चीज़ कह सकते हैं कि देखिएगा गुरुजी, आपने तो बताया था हवा में, मेरे तो दो ही बच्चे हैं या एक ही बच्चा है, ये कैसे हो गया? तो आधुनिक विज्ञान जब चरम पे हो तो ऐसी भविष्यवाणी नहीं करनी चाहिए, ठीक है ना? ये चीज़ नहीं बताऊँगा। हाँ, संतान के योग हैं निश्चित तौर पे, उसकी चिंता मत करिएगा। यहाँ पे देखेंगे तो आपका बृहस्पति और शुक्र अच्छा है, तो आप अपने और शादी की लाइन भी बहुत अच्छी है, थोड़ा इसमें हल्का गड़बड़ है तो ये ज़्यादा मायने नहीं रखता है। चीज़ों को मैं उपाय दूँगा, ठीक रखिएगा, बहुत अच्छी चलेगी, संतान के योग भी बन रखे हैं, चिंता मत कीजिएगा। जीवन में फेम मिलेगी, ज़बरदस्त मिलेगी, ये मैं कह रहा हूँ। ये आपके सवाल थे और काफ़ी कुछ मैंने इसमें बताया है आपको। अब चलता हूँ फिर से आपका कुछ विश्लेषण पे। धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। यहाँ पे देखेंगे तो कुछ ज़्यादा फोकस रखने की आवश्यकता है, मन की एकाग्रता भंग नहीं होने देनी है और खूब मेहनत और परिश्रम के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी। कभी-कभी दौड़ा धूपी का काम भी ज़्यादा करना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ जरूर रही होगी। या तो संघर्ष रहा होगा, या खर्चीला स्वभाव बहुत ज़्यादा रहा होगा, या धन के महत्व को समझ नहीं पाए होंगे, लेकिन ये चीज़ पैंतीसवें वर्ष तक रही ही रही होगी। यहाँ पे देखेंगे यश पाने की बहुत ज़्यादा इच्छा है, नेम फेम पाने की बहुत ज़्यादा इच्छा है और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, उसका फैलाव हो जाए, उसकी ज़बरदस्त इच्छाएँ हैं और ताउम्र बनी रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी अभी यही दिखाई दे रहा है। अच्छा भी है, होना भी चाहिए, ये चीज़ें यहाँ पे दिख रही है। धन कमाने की ललक जबरदस्त है, ये इसके पहले पूर्व तक थोड़ा कम पहुँच रही है, नाखून बढ़ाएँ तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सुखद जीवन जीने की चाह है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है। बाकी हृदय की अगर रेखा देखें तो निश्चित रूप से आगे चलकर चाहे आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में अच्छा जीवन जिएंगे। बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, इसका लाभ मिलेगा। जन्म स्थान से दूर बड़ी तरक्की है और विदेश धरती से पैसा भी है, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। अंत में ऐसा कर्म करेंगे कि मोक्ष की प्राप्ति होगी। अपने जीवन काल में प्रतिष्ठा और दौलत खूब कमाएंगे, ये स्पष्ट स्थिति दिखाई दे रही है। और इन चीज़ों के बारे में तो मैंने पहले ही आपको बता दिया है इन चीज़ों के बारे में। शुक्र का पर्वत आपका बहुत अच्छा है, घूमने फिरने के बहुत अच्छे शौकीन रहेंगे और अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। और भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। दोनों मंगल बहुत अच्छे हैं तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। आपका बृहस्पति भी बहुत अच्छा है, जहां सांसारिक सुख बेहद अच्छा मिलेगा, प्रतिष्ठा शानदार मिलेगी, बड़ा सम्मान मिलेगा, वहीं आपको पारिवारिक सुख भी बहुत अच्छा मिलेगा। शनि आपका बहुत अच्छा है, चिंता करने की जरूरत नहीं है। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी, लेकिन थोड़ा कभी-कभी बेवजह की चिंताएं आ सकती हैं, इसका ध्यान रखें। दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। छोटा काम और बड़ा नाम। यहाँ पे आपका सूर्य हल्का कमजोर है तो एक उपासना दे रहा हूं सूर्य की, वो जरूर करें, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा, जरूर करिएगा। यहाँ पे देखेंगे तो ऊपर की ओर जाती हुई रेखाएं हैं, तो एक तो वाणी की शुद्धता बहुत अच्छी रहेगी, दूसरा तन की सुंदरता भी बहुत अच्छी रहेगी और भौतिक सुख सुविधाएं भी बहुत अच्छी रहेंगी। चंद्रमा शानदार है और दोनों ये ठीक हैं तो पराक्रम और एनर्जेटिक स्वभाव भी बहुत अच्छा है। मन बहुत अच्छा मजबूत स्थिति में रहेगा, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा और आगे चलकर शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया दिखाई दे रहा है और क्रिएटिव रहेंगे, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और महिलाओं का सहयोग अच्छा मिलेगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ मिलने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।